नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Subodh Digital यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर है, कैसे आपको पता करना है, इस वीडियो में आपको बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, आपके पास आधार कार्ड है और आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर है कैसे आपको जानना है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो के माध्यम से हम आप सभी को बताएंगे कैसे आप चेक करेंगे कि आपके पास आधार कार्ड है उसमें कौन सा नंबर लिंक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, आपको बताते हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। कोई भी अगर आपको समस्या आता है, परेशानी आता है, तो आप मुझे कमेंट करेंगे, हम आपका रिप्लाई देंगे और बताएंगे क्या दिक्कत है, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, आपको बताते हैं।
दोस्तों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस वेबसाइट का लिंक दे दिया हूँ, कमेंट बॉक्स में लिंक पिन कर दिया हूँ। जैसे आप लिंक पे क्लिक करेंगे ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप ध्यान से देख सकते हैं, इसमें सारा चीज़ हिंदी में लिखा गया है, कैसे कैसे आपको चेक करना है, तो आप इसे चेक कर लीजिएगा। इसको धीरे धीरे आप स्क्रॉल करके यहाँ पे आइएगा धीरे धीरे, और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा क्लिक here का। आपको वेबसाइट के आगे क्लिक here का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज खुलेगा और यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर, कैप्चा और प्रोसेस पे क्लिक करना है, ठीक है। तो बहुत इजी तरीका है दोस्तों, मैंने अपने वेबसाइट पे इस आधार कार्ड का शॉर्ट लिंक बना के दिया हूँ आपको, ताकि गूगल में आधार कार्ड का वेबसाइट खोजना नहीं पड़ेगा आपको, डायरेक्टली आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। इसलिए मैंने अपना वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हूं और कमेंट बॉक्स में दिया हूं, ताकि उस पर क्लिक करेंगे और जैसे आप क्लिक here पे क्लिक करेंगे तो यहां पे डायरेक्टली आप आ जाएंगे। तो आपको गूगल में ज़्यादातर आपको परेशानी नहीं होगा इस वेबसाइट पे आने के लिए। तो यहाँ पे हम Aadhaar number captcha code enter करते हैं, आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको आधार नंबर इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा है nine X N Y A G, ठीक है। उसके बाद प्रोसेस पे क्लिक कीजिएगा। जैसे आप प्रोसेस पे क्लिक कीजिएगा, आपके आधार में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। लास्ट का तीन अंक ही देखने को मिलेगा, यानी कि लास्ट में आठ सौ छत्तीस है हमारा नंबर, ये किसके पास है हमें अनुमान लगाना होगा, ठीक है। और लास्ट में आठ सौ छत्तीस है, ये नंबर हमारा आधार कार्ड से लिंक है। तो इस तरीके से आपको पता चल जाएगा। और मेल स्टेट बिहार है, एज है बीस से लेकर तीस ईयर के आसपास में है एज, यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे जो है आधार नंबर दिखाई देगा और ये वेरीफाई टिक भी लगा हुआ है, ठीक है। आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट है, यहाँ पे देख सकते हैं। और मोबाइल नंबर ये लिंक है। अगर लिंक मोबाइल नंबर कोई भी नंबर लिंक नहीं होगा तो यहाँ पे कोई नंबर शो नहीं करेगा। यहाँ पे लिखा रहेगा एन आई एल, ठीक है, नील लिखा रहेगा। तो आप समझना कि आपके आधार में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट बॉक्स में लिंक है, जाइए वेबसाइट पे और हिंदी में लिखा हुआ है, पढ़ना चाहते हो तो आप पढ़ लीजिएगा, स्टेप पूरा बताया गया है, ठीक है।